C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। बारहवां पाठ, Kaise Kaise Baantein? पृष्ठ एक सौ अट्ठावन। हर समूह में कितने हैं? यहाँ पर दस तितलियाँ हैं। वो दो समूहों में बटी है। हर समूह में पाँच तितलियाँ हैं। पृष्ठ एक सौ उनसठ। यहाँ पर कुछ रेशम के कीड़ों को दिखाया गया है, जो अलग-अलग समूहों में बटे हैं। अब दिए गए रिक्त स्थानों को भरो। यहाँ पर रिक्त स्थान रेशम के कीड़े हैं। वे रिक्त स्थान समूहों में बटे हैं। हर समूह में रिक्त स्थान रेशम के कीड़े हैं। इसी पृष्ठ पर नीचे वाले भाग में चार थालियों में कुछ लड्डू दर्शाए गए हैं। अब इन्हें देखकर रिक्त स्थानों को भरो। यहाँ पर रिक्त स्थान लड्डू हैं। वे रिक्त स्थान समूहों में बटे हैं। हर समूह में रिक्त स्थान लड्डू हैं। पृष्ठ 160। 18 तारे बनाओ। उन्हें दो Barabar समूहों में बांटो। यहाँ पर आकाश का दृश्य दिखाया गया है, जिसमें दो समूह दिखाए गए हैं। आपको 18 तारे बनाकर दो समूहों में Barabar Barabar बांटना है। हर समूह में रिक्त स्थान तारे हैं। 18 मोती बनाओ, उन्हें तीन Barabar समूहों में बांटो। यहाँ पर तीन धागे बनाए गए हैं। आपको 18 मोतियों को इन तीन धागों में Barabar Barabar बांटना है, जिससे कि ये मोती तीन Barabar समूहों में बंट जाएँ। हर समूह में रिक्त स्थान मोती हैं। पृष्ठ 161। दानों को बांटो। मां चिड़िया 12 दाने लेकर आई। इन्हें Barabar Barabar कैसे बांटेंगे? मां चिड़िया ने हर छोटी चिड़िया को एक दाना दिया। उसके बाद मां चिड़िया ने हर छोटी चिड़िया को एक और दाना दिया। अब हर छोटी चिड़िया के पास दो दाने हैं और कितने दाने बचे हुए हैं? रिक्त स्थान। उसने हर छोटी चिड़िया के मुंह में एक और दाना डाल दिया। सभी दाने खत्म हो गए। बारह दाने चार छोटी चिड़ियों में बांट दिए गए, यानी बारह के चार भाग कर दिए गए। हर छोटी चिड़िया को तीन दाने मिले।
बारह भाग चार बराबर तीन। इस पृष्ठ पर माँ चिड़िया को बारह दानों के साथ दिखाया गया है, जो उड़कर आती है और अपने बच्चों को एक एक करके दाना देती है। इसी प्रक्रिया को अलग-अलग दृश्य में दर्शाया गया है। पृष्ठ एक सौ बासठ। अब जरा ये करके देखो, गोपू के पास तीन प्लेट जलेबी हैं। हर प्लेट में जलेबियों की संख्या अलग-अलग है। यहाँ पर एक दृश्य में तीन प्लेटों में जलेबियाँ दिखाई गई हैं। प्लेट अ में एक जलेबी, प्लेट ब में पाँच जलेबियाँ और प्लेट स में तीन जलेबियाँ दिखाई गई हैं। अब नीचे दी गई प्लेटों में जलेबी बनाओ इस तरह कि हर प्लेट में जलेबियों की संख्या बराबर बराबर हो। नीचे दिए गए दृश्य में तीन प्लेटें दिखाई गई हैं, प्लेट अ, प्लेट ब और प्लेट स। अब आपको ऊपर दी गई जलेबियों को इन तीनों प्लेटों में बराबर बराबर बांटना है। कुल मिलाकर यहाँ पर कितनी जलेबियाँ हैं? रिक्त स्थान। हर प्लेट में कितनी जलेबियाँ हैं? रिक्त स्थान। कक्षा में चर्चा करो, तुमने जवाब कैसे निकाला? पृष्ठ एक सौ तिरसठ। बराबर बराबर बांटो। यहाँ पर छह केले हैं। यहाँ पर तीन बंदर हैं। इस पृष्ठ में बाईं तरफ़ छह केलों के चित्र और दाईं तरफ़ तीन बंदरों के चित्र दिखाए गए हैं। यहाँ पर तीन बंदर हैं। अगर वो केलों को आपस में बराबर बराबर बांटते हैं तो हर बंदर को दो केले मिलेंगे। छह केलों के तीन बराबर भाग बराबर दो केले हर भाग में। छह भाग तीन बराबर दो। अगले दृश्य में तीन बंदरों को दो दो केलों के साथ दिखाया गया है। अगर छह केले हों, इस दृश्य में बाईं तरफ़ छह केले दिखाए गए हैं और दाईं तरफ़ दो बंदर बैठे दिखाए गए हैं। अगर छह केले हों और दो बंदर हों तो हर बंदर को तीन केले मिलेंगे। छह केले भाग दो बराबर तीन केले हर भाग में। छह भाग दो बराबर तीन। अब सबसे नीचे दो बंदरों को तीन तीन केलों के साथ दिखाया गया है। शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों को चीज़ों को आपस में बराबर बराबर बांटने और फिर भाग करने की इस क्रिया को शब्दों और अंकों में लिखने के लिए अवसर दें। पृष्ठ एक अगर साठ केले हों और दो बंदर तो हर बंदर को कितने केले मिलेंगे? रिक्त स्थान केले। चींटा बोला, तब क्या होगा अगर 600 केले हों और दो बंदर? पाँच दोस्तों को सड़क पर पाँच रुपए के दस सिक्के मिले। उन्होंने इन सिक्कों को Barabar Barabar बांट लिया। हर दोस्त को दस रुपए मिले। यहाँ पर पाँच पाँच रुपए के दस सिक्के दिखाए गए हैं। पचास भाग पाँच Barabar दस। अगर दस रुपए के सोलह नोट हों और चार दोस्तों में बांटना हो, तब सोलह भाग चार Barabar रिक्त स्थान और चार गुणा दस Barabar चालीस। इस तरह उनमें से हर दोस्त को रिक्त स्थान रुपए मिलेंगे। पाँच दोस्तों को सौ रुपए मिले। अगर वो इसे Barabar Barabar भाग में बांटते हैं तो उनमें से हरेक को कितना मिलेगा? रिक्त स्थान। यहाँ पर सौ रुपए के एक नोट का चित्र है। हरि प्रसाद के पास तीस Meter लंबी Rassi है। वो इसे अपने तीन बच्चों में Barabar Barabar बांटना चाहता है। यहाँ पर एक Rassi का चित्र दिखाया गया है। हर बच्चे को रिक्त स्थान Meter लंबी Rassi मिलेगी। अगर 36 Meter लंबी Rassi हो तो हर बच्चे को कितनी Rassi मिलेगी? रिक्त स्थान। और अगर 60 Meter लंबी Rassi हो तो हर बच्चे को कितनी Rassi मिलेगी? रिक्त स्थान। पृष्ठ एक सौ पैंसठ। अलमारी के कितने खाने? मेरे पास 20 किताबें हैं। मैं अलमारी के एक खाने में पाँच किताबें रख सकता हूँ। तो बताओ कि मुझे इन सभी किताबों को रखने के लिए अलमारी में कितने खानों की ज़रूरत होगी? पहले खाने में पाँच किताबों को रखने के बाद पंद्रह किताबें बचीं। यहाँ पर एक अलमारी का चित्र दिखाया गया है, जिसके चार खाने हैं। सबसे नीचे वाले खाने में पाँच किताबें दिखाई गई हैं। दूसरे खाने में पाँच और किताबें रखी, दस किताबें बची। यहाँ पर एक और अलमारी का चित्र है, जिसके चार खानों में से नीचे के दो खानों में पाँच पाँच किताबें रखी गई हैं। तीसरे खाने में पाँच और किताबें रखी, पाँच किताबें बची। यहाँ पर भी एक अलमारी का चित्र है और अलमारी के चार खाने हैं। नीचे के तीन खानों में प्रत्येक में पाँच पाँच किताबें रखी हुई हैं। चौथे खाने में पाँच और किताबें रखने के बाद बीस किताबों से अलमारी के चार खाने भर गए। पाँच पाँच किताबों के Samooh बनाने पर बीस किताबें चार खानों में आ गईं। यहाँ पर भी अलमारी का एक चित्र बना है और अलमारी के चारों खानों में पाँच पाँच किताबें रखी दिखाई गई हैं।
शिक्षकों के लिए निर्देश। इस पन्ने पर और अगले पन्ने पर बराबर बराबर समूह बनाकर भाग किया गया है। उदाहरण के लिए यहाँ पर पाँच किताबों के बराबर समूह बनाए गए हैं। ये प्रक्रिया बराबर बराबर बांटने से अलग है। चार खानों में वितरित करके। पृष्ठ एक सौ छियासठ। अब चलो कुछ और काम करते हैं। यहाँ पर 28 बटन हैं। यहाँ पर कुछ बटनों के चित्र दिए गए हैं, जिनकी Sankhya 28 है और इन्हें तीन समूहों में बांटा गया है। एक दर्जी एक कमीज में चार बटन लगाता है। इन सात कमीजों में बटन लगे हुए हैं। यहाँ पर सात कमीजों के चित्र दिए गए हैं। 28 भाग चार बराबर सात। अगर 28 बटन हो और दर्जी हर कमीज पर सात बटन लगाए तो रिक्त स्थान कमीजों में बटन लगेंगे। 28 भाग सात बराबर रिक्त स्थान। पृष्ठ एक सौ सड़सठ। चलो कुछ काम करें। एक, मिंकू के पास पंद्रह लड्डू हैं और वो उन्हें पाँच बक्सों में बराबर बराबर रखती है। यहाँ पर बाईं तरफ़ लड्डुओं का चित्र और दाईं तरफ़ बक्सों का चित्र बना है। अ, हर बक्से में कितने लड्डू होंगे? हर बक्से में रिक्त स्थान लड्डू होंगे। पंद्रह भाग पाँच बराबर रिक्त स्थान। ब, अगर वो केवल तीन बक्सों का इस्तेमाल करती है तो हर बक्से में कितने लड्डू होंगे? हर बक्से में रिक्त स्थान लड्डू होंगे। रिक्त स्थान भाग तीन बराबर रिक्त स्थान। दो, तुम्हें 25 केलों को पाँच बंदरों में बांटना है। हर बंदर को कितने केले दोगे? यहाँ पर बाईं तरफ़ कुछ केले और दाईं तरफ़ बंदरों का चित्र है। रिक्त स्थान भाग पाँच बराबर रिक्त स्थान। हर बंदर को रिक्त स्थान केले मिलेंगे। पृष्ठ एक सौ अड़सठ। तीन, तुम्हें बारह गुब्बारों को तीन लड़कों में बांटना है। हर लड़के को कितने गुब्बारे मिलेंगे? यहाँ पर बारह गुब्बारे बनाए गए हैं और उसके नीचे तीन लड़के दिखाए गए हैं। रिक्त स्थान भाग रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। हर लड़के को रिक्त स्थान गुब्बारे मिलेंगे। चार, यहाँ पर 21 मोमबत्तियाँ हैं। उन्हें तीन बक्सों में बराबर बराबर रखना है। हर बक्से में कितनी मोमबत्तियाँ होंगी?
इस पृष्ठ के अंतिम भाग में बाईं तरफ मोमबत्तियों का चित्र और दाईं तरफ बक्सों का चित्र बना है। रिक्त स्थान भाग रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान, पृष्ठ एक सौ उनहत्तर। पांच। ये रहे अट्ठारह मोजे। इन मोजों को कितनी लड़कियां पहन सकती हैं? छह। राज के पास रोटी बनाने के लिए छत्तीस मिनट हैं। एक रोटी बनाने में तीन मिनट लगते हैं। वो इतने समय में कितनी रोटियां बना सकता है? वो इतने समय में रिक्त स्थान रोटियां बना सकता है। यहां पर दाईं ओर चकले और बेलन का चित्र है। सात। यहां पर बकरियों के पैरों के चौबीस निशान हैं। अंदाजा लगाओ यहां कितनी बकरियां आई होंगी। इस पृष्ठ के अंतिम भाग में बकरियों के पैरों के निशान बनाए गए हैं। पृष्ठ एक सौ सत्तर। आठ। कुछ लड़कियां अपने दोनों हाथों से कोई खेल खेल रही हैं। खेलने वाली लड़कियों की कुल मिलाकर साठ उंगलियां हैं। इस खेल को कितनी लड़कियां खेल रही हैं? यहां पर कुछ लड़कियों के हाथों का चित्र है। नौ। लक्ष्मी को सत्ताईस किलो आलू बेचने थे। तीन आदमियों ने बराबर बराबर मात्रा में आलू खरीदे। हर आदमी ने रिक्त स्थान किलो आलू खरीदे। पृष्ठ के अंतिम भाग में तीन पुरुषों का चित्र है जो अपने हाथ में आलू की थैली को पकड़े दिखाए गए हैं। पृष्ठ एक सौ इकहत्तर। कूदते फांदते जानवर। यहां पर बाईं तरफ कुछ जानवरों के चित्र बने हैं और उनके सामने दाईं तरफ वो जितने कदम कूदता है वो लिखा है। मेंढक। एक मेंढक एक बार में दो कदम कूदता है। गिलहरी। एक गिलहरी तीन कदम कूदती है। खरगोश। एक खरगोश पांच कदम कूदता है। घोड़ा। एक घोड़ा पंद्रह कदम कूदता है। कंगारू। एक कंगारू तीस कदम कूदता है। इस पृष्ठ में बाईं तरफ इन पांचों जानवरों के चित्र भी दिए गए हैं। अगले पन्ने पर दिए गए रास्ते का इस्तेमाल करके पता करो कि एक कितनी कूद लगाकर मेंढक तीस पर पहुंच जाएगा। तीस भाग दो बराबर रिक्त स्थान दो। कितनी कूद लगाकर गिलहरी सत्ताईस पर पहुंच जाएगी? सत्ताईस भाग तीन बराबर रिक्त स्थान। पृष्ठ एक सौ बहत्तर।
तीन, कंगारू दो कूद लगाकर किस संख्या पर पहुँच जाएगा? चार, इनमें से कौन-कौन पंद्रह की संख्या पर मिलेंगे? रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। पांच, क्या खरगोश कभी भी अट्ठारह की संख्या पर पहुंचेगा? रिक्त स्थान। छह, खरगोश की कितनी छलांगें घोड़े की एक छलांग के Barabar होगी? रिक्त स्थान। सात, घोड़े की कितनी छलांगें कंगारू की दो छलांगों के Barabar होंगी? रिक्त स्थान। और आठ, सबसे छोटी कौन सी संख्या है जिस पर मेंढक और गिलहरी मिलेंगे? इस पृष्ठ पर एक टेढ़ा मेढ़ा रास्ता दिखाया गया है जिस पर शून्य से तीस तक की संख्याएँ लिखी हैं और उस पर एक मेंढक उछलता हुआ दिखाया गया है। पृष्ठ एक सौ तिहत्तर। देखें तुम कितनी जल्दी कर लेते हो। दो का पहाड़ा इस्तेमाल करो, फटाफट भाग करो। अट्ठारह भाग दो Barabar नौ। इशारा दो गुणा नौ Barabar अट्ठारह। अब आगे तुम स्वयं रिक्त स्थानों को पूरा करो। अट्ठारह भाग नौ Barabar दो रिक्त स्थान। सोलह भाग दो Barabar रिक्त स्थान रिक्त स्थान। बीस भाग दो Barabar रिक्त स्थान रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग दो Barabar सात रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग दो Barabar दस रिक्त स्थान। आठ भाग रिक्त स्थान Barabar चार रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग दो Barabar पांच रिक्त स्थान। पांच का पहाड़ा इस्तेमाल करो, फटाफट भाग करो। दस भाग पांच Barabar इशारा पांच गुणा दो Barabar क्या? अब आगे तुम स्वयं पूरा करो। बीस भाग रिक्त स्थान Barabar चार रिक्त स्थान। पंद्रह भाग पांच Barabar रिक्त स्थान रिक्त स्थान। चालीस भाग रिक्त स्थान Barabar आठ रिक्त स्थान। बीस भाग पांच Barabar रिक्त स्थान रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग पांच Barabar छह रिक्त स्थान। पच्चीस भाग पांच Barabar रिक्त स्थान रिक्त स्थान।
रिक्त स्थान भाग पाँच बराबर तीन रिक्त स्थान। पैंतीस भाग पाँच बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग पाँच बराबर दो रिक्त स्थान। दस का पहाड़ा इस्तेमाल करो, फटाफट भाग करो। अब तुम भी दिए गए खाली स्थानों को भरो। बीस भाग दस बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान। तीस भाग दस बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान। चालीस भाग दस बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान। पचास भाग दस बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान। चालीस भाग रिक्त स्थान बराबर चार रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग दस बराबर आठ रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग दस बराबर पाँच रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग दस बराबर तीन रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग दस बराबर दो रिक्त स्थान। और साठ भाग रिक्त स्थान बराबर छह रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों को इसके लिए प्रोत्साहित करें कि वो भाग देने के लिए मानसिक गणना के ज़रिए गुणा तथ्यों का प्रयोग करें। पृष्ठ एक सौ चौहत्तर। इसे भी करो। अब दिए गए खाली स्थानों को तुम स्वयं भरो। चार भाग रिक्त स्थान बराबर दो रिक्त स्थान। चौदह भाग सात बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान। छह भाग तीन बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग दो बराबर सात रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग दो बराबर तीन रिक्त स्थान। पंद्रह भाग तीन बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान। आठ भाग चार बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान। पंद्रह भाग पाँच बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान। आठ भाग रिक्त स्थान बराबर चार रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग दो बराबर आठ रिक्त स्थान। अब इसे भी तुम स्वयं भरो। नौ भाग तीन बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान। अठारह भाग नौ बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान। रिक्त स्थान भाग दो बराबर पाँच रिक्त स्थान। बीस भाग पाँच बराबर रिक्त स्थान रिक्त स्थान।
बारह Bhaag चार Barabar रिक्त स्थान रिक्त स्थान। बीस Bhaag चार Barabar रिक्त स्थान रिक्त स्थान। बारह Bhaag रिक्त स्थान Barabar दो रिक्त स्थान। पहेली, इस घड़ी को तीन भागों में इस तरह बांटो कि हर भाग में आने वाली संख्याओं का जोड़ Barabar हो। यहाँ पर एक घड़ी का चित्र है, जिसे एक रेखा के माध्यम से दो भागों में बांटा गया है। अब आपको बड़े भाग को दो भागों में इस तरह बांटना है कि तीनों भागों का जोड़ Barabar Barabar हो। इसी के साथ बारहवां पाठ Kaise Kaise Baantein यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.